हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे द सेंटेंस UPTET के लिए। द सेंटेंस UPTET 2021 के लिए बात करेंगे, जिसमें अंग्रेजी अंग्रेजी का सिलेबस होगा। इसमें हम जानेंगे सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट के बारे में, उसके बाद काइंड ऑफ सेंटेंस, इन दोनों के बारे में हम जानेंगे। क्योंकि मैंने सिलेबस पहले ही दे दिया है, अगर आपने सिलेबस नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो हम देख लेते हैं पहले सेंटेंस, क्या दस सेंटेंस के बारे में हम देख लेते हैं। तो क्या हो जाएगा इसकी अगर हम परिभाषा की बात करें तो परिभाषा हो जाएगी sentence is a group of word which makes complete sense. क्या sentence is a group of word which make complete sense. अगर हम हिंदी की बात करें तो इसके हिंदी में अर्थ क्या होगा इसका, शब्दों का वह समूह जो पूर्ण अर्थ देता है वाक्य कहलाता है, ये हो जाएगा। ठीक है, तो इसका अगर हम उदाहरण देखें तो Ram always speaks the truth, ये हो जाएगा उदाहरण द सेंटेंस का। प्रत्येक वाक्य के प्रत्येक सेंटेंस के दो भाग होते हैं, कौन कौन से, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट। प्रेडिकेट क्या, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट। देख लेते हैं हम आगे। सब्जेक्ट क्या, सब्जेक्ट सब्जेक्ट क्या है, वाक्य का वह भाग जिसमें किसी व्यक्ति अथवा वस्तु के विषय में कुछ बताया जाता है। जैसे अगर हम उदाहरण की बात करें तो उदाहरण हो जाएगा द द सन साइंस, क्या, द सन साइंस। ठीक है, आगे हम देखते हैं प्रेडिकेट। क्या प्रेडिकेट की अगर हम बात करते हैं तो प्रेडिकेट क्या हो जाएगा, वाक्य का वह भाग जिसमें सब्जेक्ट या फिर उद्देश्य के विषय में कुछ बताया जाता है, तो वो हो जाता है प्रेडिकेट। ठीक है, प्रेडिकेट में वाक्य का वह भाग होता है प्रेडिकेट जिसमें सब्जेक्ट के विषय में कुछ बताया जाता है। जैसे अगर हम उदाहरण की बात करें तो राधा स्पीक ENGLISH. क्या अगर इस सब्जेक्ट में हम इसमें हम बात करें इस वाक्य में सब्जेक्ट क्या होगा और प्रेडिकेट क्या होगा, तो क्या हो जाएगा, तो इसमें सब्जेक्ट जो है सब्जेक्ट हो जाएगा राधा, और इसके अतिरिक्त जो पूरा जो वाक्य बच रहा है ये हो जाएगा प्रेडिकेट। ठीक है, आगे हम देख लेते हैं, ये मुख्य बिंदु है, इसको आप नोट करना चाहें तो नोट कर सकते हैं। आदेशात्मक वाक्य जो इम्परेटिव सेंटेंस होते हैं इसमें सब्जेक्ट जो होता है, जो सब्जेक्ट होता है यू, ये छिपा रहता है। क्या होता है, तो ये छिपा रहता है। ठीक है, जैसे कम हेयर, क्या कम हेयर, और दूसरा वाक्य हो जाएगा शट द विंडो, क्या शट द विंडो. आगे हम देख लेते हैं पार्ट ऑफ द प्रेडिकेट और सब्जेक्ट और प्रेडिकेट, मतलब सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के भाग क्या होते हैं। तो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के कुछ भाग होते हैं, जैसे तो हम पहले सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं, तो सब्जेक्ट के भाग देखते हैं। तो सब्जेक्ट में पहले हो जाएगा क्वालिफायर, क्या क्वालिफायर, क्वालिफायर को इनलार्जमेंट कहते हैं, और दूसरा वाक्य मेन वर्ड हो जाएगा। सब्जेक्ट के दो भाग होते हैं, क्वालिफायर और मेन वर्ड। अच्छा, क्वालिफायर में आते हैं कुछ भाग, तीन भाग, जैसे डिटरमाइनर, एडजेक्टिव और एडजेक्टिव फ्रास। ठीक है, ये तीन हो जाएंगे क्वालिफायर में। ठीक है, आगे हम देखते हैं प्रेडिकेट। प्रेडिकेट के भी कुछ भाग होते हैं, जैसे प्रेडिकेट, प्रेडिकेट में हो जाएंगे वर्ब, ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट। फिर उसके बाद अगर हम ऑब्जेक्ट की बात करें तो इसमें ऑब्जेक्ट में जो होता है, ऑब्जेक्ट के मुख्यतः दो भाग होते हैं। कौन-कौन से? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। इनडायरेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, इन सब की सभी के बारे में जान लेते हैं हम आगे। जैसे अगर ये सेंटेंस दिया हुआ है, कौन सा? द सन साइंस, तो इस सेंटेंस में अगर हम बात करें क्वालिफायर की, तो क्वालिफायर क्या हो जाएगा? तो क्वालिफायर हो जाएगा द, क्या? द, ठीक है, इसमें द जो है ये क्वालिफायर हो जाएगा। उसके बाद अगर हम सन की बात करें तो ये नाउन या फिर मेन वर्ड हो जाएगा, नाउन, नाउन या फिर मेन वर्ड हो जाएगा सन। उसके बाद साइंस की बात करें तो ये प्रेडिकेट या फिर विधेय हो जाएगा, प्रेडिकेट, प्रेडिकेट को भी हिंदी में विधेय कहते हैं। साइंस जो साइन साइंस है ये हो जाएगा विधेय या फिर प्रेडिकेट। अगर हम दूसरे वाक्य की बात करें, अगर my younger brother in Kanpur is an engineer, इस वाक्य में अगर हम बात करते हैं प्रेडिकेट की, तो प्रेडिकेट क्या हो जाएगा? प्रेडिकेट हो जाएगा an engineer, is an engineer, ये हो जाएगा प्रेडिकेट। उसके बाद माई जो है ये हो जाएगा डिटरमाइनर, क्या? माई जो है ये डिटरमाइनर हो जाएगा। एडजेक्टिव जो है यंगर हो जाएगा, एडजेक्टिव हो जाएगा यंगर, और ब्रदर हो जाएगा मेन वर्ड, ब्रदर है जो मेन वर्ड हो जाएगा। उसके बाद एडजेक्टिव प्राप्त हो जाएगा इन कानपुर, ठीक है। आगे हम देख लेते हैं जेरंड क्या होता है। जेरंड वाक्य में सब्जेक्ट की तरह कार्य करता है, यह वर्ब में फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाने से बनता है। यह वाक्य में नाउन या फिर संज्ञा का कार्य करता है, जैसे कि walking is useful for health, walking जो इज यूजफुल फॉर हेल्थ, तो वॉकिंग जो है ये जेरंड हो जाएगा। आगे हम देख लेते हैं इन्फिनेटिव वर्ब, क्या? इन्फिनेटिव वर्ब, इन्फिनेटिव वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले टू लगाने से बनता है। जो इन्फिनेटिव वर्ब होता है, इन्फिनेटिव जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले टू लगाने से बनता है। वाक्य में नाउन का कार्य करता है इन्फिनेटिव और सब्जेक्ट के रूप में प्रयुक्त होता है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है सब्जेक्ट, ये एक वाक्य लिखा हुआ है to walk is good for health, तो जो ये टू वॉक है ये हो जाएगा इन्फिनेटिव। आगे हम देख लेते हैं क्वालिफाई ऑब्जेक्ट मॉडिफायर, क्या? ऑब्जेक्ट मॉडिफायर जेरंड या इन्फिनेटिव की व्याख्या बताने वाले शब्द हैं। ये शब्द जेरंड या इन्फिनेटिव के बाद प्रयुक्त होते हैं। जैसे bathing in the morning is useful, bathing in the morning is useful, ठीक है। तो इसमें जो इन्फिनेटिव है ये हो जाएगा। इसमें अगर हम ऑब्जेक्ट मॉडिफायर की बात करें तो ऑब्जेक्ट मॉडिफायर हो जाएगा इन द मॉर्निंग, क्या? इन द मॉर्निंग जो है ये हो जाएगा ऑब्जेक्ट मॉडिफायर, और मेन वर्ड हो जाएगा बाथिंग, ठीक है, और इज यूजफुल हो जाएगा प्रेडिकेट, ठीक है, इज यूजफुल ये हो जाएगा प्रेडिकेट। आगे हम देख लेते हैं इट या फिर देयर का प्रयोग। इट या देयर का प्रयोग कैसे होगा? इट तथा देयर का देयर भी वाक्य में सब्जेक्ट की तरह प्रयुक्त होते हैं। इसमें, इस प्रयोग में इट अर्थहीन करता होता है तथा देयर का प्रयोग इंट्रोडक्टिव, इंट्रोडक्टरी, ठीक है, सब्जेक्ट के रूप में होता है। जैसे it is very dark, it is very dark, और दूसरा वाक्य हो जाएगा there was a good king, there was a good king. अब हम बात कर लेते हैं काइंड ऑफ सेंटेंस की। Assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence, exclamatory sentence और ऑप्टेटिव सेंटेंस। इसमें असर्टिव सेंटेंस को हिंदी में कहेंगे विधिसूचक, इंट्रोगेटिव को कहेंगे प्रश्नसूचक, इम्परेटिव सेंटेंस को कहेंगे आदेशात्मक वाक्य और एक्सक्लामेटरी सेंटेंस विस्मय बोधक और ऑप्टेटिव इच्छा बोधक। अब हम इन सब के बारे में विस्तार से जान लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। असर्टिव सेंटेंस, क्या असर्टिव सेंटेंस, इनके बारे में हम जान लेते हैं। विधि सूचक वाक्य किसी घटना या किसी कार्य या घटना के होने या फिर ना होने की सूचना देते हैं। जैसे अगर हम बात करें उदाहरण की तो Hari reads a book, Rohit does not sing. ठीक है, विधि सूचक वाक्य जो होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, अफर्मेटिव और निगेटिव। आगे हम देख लेते हैं अफर्मेटिव और निगेटिव को। तो अफर्मेटिव वो होते हैं जो किसी कार्य या घटना की होने की सूचना देते हैं, जैसे हरी रीड्स ए बुक। और निगेटिव सेंटेंस जो होते हैं ये किसी कार्य या घटना के ना होने की सूचना देते हैं। जो अफर्मेटिव होते हैं ये कार्य या फिर घटना के होने की सूचना देते हैं, और जो निगेटिव होते हैं या फिर ये नो ना होने की सूचना देते हैं, जैसे रोहित डज नॉट सिंग। आगे हम देख लेते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस। क्या इंट्रोगेटिव सेंटेंस? इंट्रोगेटिव सेंटेंस वे होते हैं वे वाक्य जिनमें कोई प्रश्न पूछा जाता है, प्रश्नवाचक वाक्य कहलाते हैं। ठीक है, प्रश्नवाचक वाक्य कहलाते हैं। इन वाक्यों के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा रहता है। ये दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? यस और नो टाइप सेंटेंस और डब्ल्यू एच टाइप सेंटेंस। आगे हम देख लेते हैं यस और या फिर नो टाइप जो सेंटेंस होते हैं इनके देख इनके बारे में जान लेते हैं। ऐसे वाक्यों के प्रारंभ में सहायक क्रिया होती है, जैसे is, is, I am, are, was, were, do, does, can और मे आदि ये सहायक क्रियाएं आती हैं। जैसे यहाँ पर देख लेते हैं तो इज, क्या is he a good student, और आगे क्या है can you give me your pen. इन ये दोनों यस और no type sentence interrogative sentence हैं। आगे हम देख लेते हैं डब्ल्यू एच टाइप सेंटेंस। क्या डब्ल्यू एच टाइप सेंटेंस, तो इनमें क्या होगा, तो इन वाक्यों के आरंभ में प्रश्नसूचक शब्द आते हैं, जैसे what, where, when, who, why, which आदि। हिंदी अर्थ में प्रश्नसूचक शब्द वाक्य के बीच में आते हैं, जैसे What is your name, क्या what is your name, how can you do this. जैसे लिखा हुआ है what is your name, तो, तो आपका नाम क्या है, ऐसा होगा। तो क्या जो शब्द है ये आ-, आया बीच में। आगे हम देखते हैं इम्परेट, इम्परेटिव सेंटेंस, क्या इम्परेटिव सेंटेंस या फिर आदेशात्मक वाक्य। आदेशात्मक वाक्यों से आज्ञा, प्रार्थना या उपदेश का भाव प्रकट होता है। ऐसे वाक्यों में जो कर्ता होता है यू, क्या यू छिपा रहता है, जैसे go there, bring some water. ठीक है, आगे हम देख लेते हैं एक्स-, एक्सक्लामेटरी सेंटेंस, क्या विस्मय, विस्मयादिबोधक वाक्य। इन वाक्यों से आश्चर्य, भय, दुख, घृणा, करुणा, हर्ष आदि भाव प्रकट होते हैं। इन वाक्यों के अंत में विस्मय बोधक चिन्ह लगा रहता है। ठीक है, जो ये चिन्ह होता है ये लगा रहता है। कभी-कभी वाक्य में क्रिया छिपी रहती है, जैसे what is, what a beautiful girl she is, क्या what a beautiful girl she is. अगला जो उदाहरण है how foolish you are. इन दोनों वाक्यों में यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लग गया है, क्वेश्चन मार्क नहीं होगा, क्वेश्चन मार्क हटा दीजिएगा, ये विस्मयादिबोधक चिन्ह लगेगा। आगे हम देख लेते हैं ऑप्टेटिव सेंटेंस, क्या ऑप्टेटिव सेंटेंस या फिर इनको हिंदी में कहेंगे इच्छाबोधक वाक्य। ठीक है, इन वाक्यों से कोई का इच्छा, कामना, आशीर्वाद या अभिशाप आदि का बोध होता है। इन वाक्यों के अंत में भी विस्मयादिबोधक वाक्य जो लगा चिन्ह होता है ये लगा रहता है, जैसे may you live long, would that I were rich, may God help you. ठीक है, ये कुछ ऐसे वाक्य जिनमें जो वाक्य होंगे इनमें ये चिन्ह लगा हुआ का कौन सा विस्मयादिबोधक चिन्ह। ठीक है, तो ये कुछ UPTET के लिए था। आप, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।